आज हम बनाएंगे नींबू, हरी मिर्च और अदरक का चटपटा अचार। इसके लिए मैंने यहाँ पर हरी मिर्च, अदरक और नींबू लिया है। सबसे पहले हम हरी मिर्च को कट कर लेंगे। हमने यहाँ पर ऊपर की कैप हटा देनी है और इसको दो हिस्सों में इस तरीके से कट करना है। उसके बाद हम इसको चार टुकड़ों में कट कर लेंगे। इसी तरीके से हमने सारी हरी मिर्च को कट कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब हम अदरक को कट करेंगे। सबसे पहले हम अदरक को थोड़ा छिल लेंगे, इस तरीके से उसको स्क्रैच करते हुए छिल लेना है। अब हम इसको अब हम इसको छोटा छोटा काट लेंगे। हम सारी अदरक इसी तरीके से काट लेंगे। हमने यहाँ पर सारी अदरक कट कर ली है, आप देख सकते हैं। अब हमने यहाँ पर नींबू लिए हैं, नींबू को भी हम कट कर लेंगे। मैंने यहाँ एक प्लेट लिया है, इसमें नींबू को इस तरीके से काट लेना है, छोटा छोटा, इस तरीके से इसको छोटा छोटा कट कर लेना है। हम सारे नींबू को इसी तरीके से कट कर लेंगे। हमने यहाँ पर सारा नींबू इसी तरीके से कट कर लिया है। अब हमने यहाँ पर एक बाउल लिया है और 250 ग्राम नींबू लिया है। हमको इन सारे नींबू का रस निकालना है, क्योंकि हम ये अचार ऑयल में नहीं, नींबू के रस में बनाएंगे। एक एक करते हुए हम सारे नींबू का रस निकाल लेंगे। इस तरीके से नींबू का रस निकाल लेना है। हमने यहाँ पर नींबू का रस लिया है। अब हम इसमें सारी कटी हुई चीज़ें डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे नींबू, हरी मिर्च, अदरक। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच जितना नमक। नमक आप स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा ले सकते हैं। नमक डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये जीरो ऑयल अचार है, क्योंकि इसमें हमने तेल यूज़ नहीं किया, ये पूरा का पूरा नींबू के रस में बना है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। नींबू को गलने में समय लगता है, लेकिन मिर्ची चार दिन में गल जाती है। अब हम इसको एक जार में भर लेंगे। अदरक और मिर्ची आप तीन से चार दिन में खाने के लिए तैयार हो जाएगी। नींबू को पंद्रह दिन लगेंगे। हमारा नींबू मिर्ची का अचार तैयार है। जार में बनने के बाद हम इसको थोड़ा सा शेक कर लेंगे ढक्कन लगा के। इस तरीके से ढक्कन लगाएंगे और थोड़ा सा शेक कर लेंगे। हमारा अचार तैयार है।